हेलो दोस्तों, कनाडा इंडस्ट्री के तरफ से एक के बाद एक सुपर हिट फिल्म में आ रही है और अब एक और फिल्म का ट्रेलर आया है इस फिल्म का नाम बनारस है ये एक पैन इंडिया फिल्म है जो की फाइब लेंगमेज में रिलीज होगी हिंदी, तिल्गू, तम्मिल, मल्यालम, कन्नर्ड और ये फिल्म 4 नुवंबर को रिलीज होगी वैसे ये फिल्म कनाडा इंडस्ट्री के तरफ से बनी हुई है इस बात पे आप लोग को भरोसा नहीं होगा क्योंकि इसके जादे तर सीन बनारस में सूट किये गए है और वो चीज ट्रेलर देखके पता चलता भी है जहाँ पे गंगा घाट, गंगा आरती समसान घाट, साधू, संत और पूजा पाट सब कुछ दिखाया गया है और तो और इस फिल्म में आप लोग को बनारस के बारत घाट भी देखने को मिलेंगे ये एक मिस्टीरियस लव स्टोरी वाली फिल्म है जिसका भी सिफ ट्रेलर आया है और ट्रेलर भी ऐसा जिसे देखके आपका दिमाग पूरा घूम जाएगा कि कब क्या हो रहा है कहां हो रहा है क्यूं हो रहा है और किसी भी चीज का जबाब नहीं मिलेगा वैसे तो ट्रेलर होना में बिल्कुल ऐसा ही चाहिए तो ट्रेलर में दिखाया गया है कि एक सिड नाम का बंदा है जो कि एस्ट्रोनोट है और वो टाइम ट्रेवल करके बनारस पहुँच जाता है और जब वो बनारस पहुँचता है तो धूम फोर बन गई रहती है और बनारस पहुँचने पे वो अपनी बीबी से भी मिलता है जिसे वो बताता है कि ये उसका future husband है और उस लड़की को इससे इस फिल्म के ट्रेलर के स्टार्टिंग से ही प्यार रहता है तो अब फिल्म के कहानी किस टाइम से सुरू होके किस टाइम पे और किस तरीके से खतम होती है ये तो फिल्म में ही पता चलेगी वैसे इसके ट्रेलर में एक 2005 का किंग कॉंग मुवी का भी सीन है और धूमपोर का भी जो की 2023-2024 में निकले अब इन दोनों मुवी का इस फिल्म से क्या संबन्थ है ये सब मुवी में ही पता चलेगी वैसे तो इसके ट्रेलर से ये फिल्म काफी इंट्रेस्टिंग लग रही है और होगी भी तो आप लोग में से कितने लोग इस फिल्म को देखने वाले हो